हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेसन में हम स्ट्रक्चरल Organisation of Cell के बारे में बात करेंगे। ये हमारा जो the fundamental unit of life chapter जो हम पढ़ रहे हैं, इसका सेकेंड वीडियो लेसन है। अब हम जब सेल को देखते हैं तो हमें इसमें आ, कुछ मेन फीचर्स दिखाई पड़ते हैं, मेन फंक्शनल रीजन्स दिखाई पड़ते हैं। और ये जो फंक्शनल रीजन है ये तीन होते हैं। सबसे पहले क्या रहता है? सबसे पहले रहता है cell membrane, ठीक है, इसको हम Plasma membrane भी कहते हैं। और प्लांट सेल्स में इसको हम आ, cell membrane के बाहर एक और मेम्ब्रेन होता है जिसको हम बोलते हैं cell wall. एनिमल सेल्स में cell wall एब्सेंट होता है। दूसरा जो फंक्शनल रीजन है, मेन फंक्शनल रीजन जो है वो है न्यूक्लियस, ठीक है। और थर्ड जो फंक्शनल रीजन है वो है cytoplasm, ठीक है। तो किसी भी सेल को जब आप ऑब्जर्व करते हो तो उसमें ये थ्री मेजर फंक्शनल रीजन्स होते हैं, ठीक है, द cell membrane और the plasma membrane and cell wall, the nucleus and the cytoplasm, ठीक है। अब जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं सेल के अंदर या सेल का जो इंटरेक्शन है उसके जो एनवायरनमेंट्स हैं वो सब इन्हीं फीचर्स के थ्रू कंट्रोल होता है। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पे इसको एक फ्लो चार्ट के फॉर्म में कि कौन-कौन से जो मेजर फंक्शनल रीजन है सेल के अंदर वो रहते हैं। सबसे पहले आपको बताया हमने cell membrane. Cell membrane को हम Plasma membrane भी कहते हैं। और प्लांट सेल में आ, cell membrane के बाहर एक और मेम्ब्रेन होता है जिसको हम बोलते हैं cell wall, ठीक है। दूसरा जो फंक्शनल रीजन है वो है cytoplasm और थर्ड है न्यूक्लियस। cytoplasm में क्या रहता है? cytoplasm में दो पार्ट्स रहते हैं, एक तो सेल ऑर्गेनल्स रहते हैं, दूसरा सेल इंक्लूजन्स रहते हैं। सेल ऑर्गेनल्स हम लोग इन सभी को डिटेल्स में पढ़ेंगे और सेल इंक्लूजन्स को भी डिटेल में पढ़ा जाएगा। आगे के जो भी वीडियो लेसन्स होंगे उनमें हम इनको देखेंगे, ठीक है। न्यूक्लियस के ये आ, कुछ पार्ट्स हैं। आप लोग जो पिछला वीडियो लेसन है उसमें हमने पढ़ा था प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल, तो वहाँ पे देखा था कि न्यूक्लियस जो होता है प्रोकैरियोटिक सेल में वो वेल डेवलप्ड नहीं होता है। कैसा न्यूक्लियस होता है उसको हम न्यूक्लियोइड कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये सारे फीचर्स जो हैं न्यूक्लियस के जितने भी पार्ट हैं ये यूकैरियोटिक सेल के बारे में बताया गया है।
अब हम यहाँ पे देखेंगे Plasma membrane के बारे में। Plasma membrane को हम लोग cell membrane भी कहते हैं, ठीक है। तो Plasma membrane का आ, अगर हम बात करें तो it is the outermost covering outermost covering in animal cells, ठीक है। लेकिन प्लांट सेल में it lies next to the cell wall, ठीक है। अब Plasma membrane का जो यहाँ पे आपको जो फोटोग्राफ या डायग्राम जो दिख रहा है वो है फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको और बताता हूँ क्या है ये। ये है fluid fluid mosaic model mosaic model या फिर स्ट्रक्चर कहेंगे इसको, ठीक है। ये जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल था ये किसने बताया? तो ये बताया है, ये जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल था वो 1972 में, ठीक है, Singer S I N G E R Singer and and दूसरे जो साइंटिस्ट थे उनका नाम था निकोलसन, निकोलसन, ठीक है, इन्होंने निकोलसन है, ठीक है, तो इन्होंने ये जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है उसके बारे में बताया, ठीक है। अब इनके फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के अकॉर्डिंग ये जो Plasma membrane है इसमें दो लेयर्स रहती हैं। दो लेयर्स किसकी होती हैं? फॉस्फोलिपिड मॉलिक्यूल्स की, ठीक है, phospholipid bi layer of phospholipid molecules. और इसमें दो टाइप के प्रोटीन मॉलिक्यूल्स दिख रहे हैं। ये जो ब्लू कलर से जो आपको दिख रहे हैं, दूसरा ये जो आ, दूसरा ये जो कलर है ये वाला, ठीक है, ये है फ्लूइड मोज़ेक मॉडल का, ठीक है, ये, हाँ, तो ये प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं। प्रोटीन मॉलिक्यूल्स यहाँ पे दो टाइप के हैं, intrinsic protein molecules and extrinsic protein molecules. Intrinsic protein molecules वो हैं जो लिपिड बाईलेयर को कम्प्लीटली कवर करते हैं, ठीक है, मतलब दोनों लेयर्स के अक्रॉस में प्रेजेंट है। ये जो ब्लू कलर से दिख रहा है, ठीक है, इसको हम कह रहे हैं इंट्रिंसिक प्रोटीन मॉलिक्यूल्स। और जो एक्सट्रिंसिक प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं वो ये हैं जो हमने इसको सर्कल किया था अभी आपको। इसका मैं थोड़ा कलर चेंज कर देता हूँ तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। ये जो मॉलिक्यूल आप बना हुआ है इसके अंदर, ये देख सकते हैं ब्लू मॉलिक्यूल के पास में जो बना हुआ मॉलिक्यूल है, ये एक्सट्रिंसिक प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं। मतलब ये either they occur on the outer surface और on the inner surface of the lipid membrane, ठीक है। ये या तो बाहर वाली सरफेस पे होते हैं लिपिड मेम्ब्रेन के या अंदर वाली सरफेस पे होते हैं, ठीक है। अब इस डायग्राम को थोड़ा सा मैं यहाँ पे सिंप्लीफाई करके आपके लिए बनाऊंगा, देखिए आप कैसा ये डायग्राम है, ठीक है। हम्म, चलिए देखिए, जो लिपिड बाई लेयर मॉलिक्यूल्स हैं वो इस तरीके से रहते हैं सब पास पास में, ठीक है। ये एक लेयर मैं बना रहा हूँ ऊपर की, और फिर ये एक प्रोटीन मॉलिक्यूल आ गया जो कि सिर्फ एक ही लेयर में है। फिर लिपिड मॉलिक्यूल्स हैं, फिर एक प्रोटीन मॉलिक्यूल जो है वो ये दोनों लेयर में रहेगा, ठीक है। एक या मतलब एक से ज़्यादा, यहाँ डायग्राम में मैं एक शो कर रहा हूँ। ये एक लेयर बन गई। इसी तरीके से नीचे भी लेयर होती है, तो ये बन गया दूसरा मॉलिक्यूल हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे भी एक प्रोटीन मॉलिक्यूल दिखा देते हैं जो सिर्फ इसी लेयर में है। ये बन गया आपका, देखिए ये है fluid mosaic model of Singer and Nicolson. Plasma membrane का ये मॉडल इन्होंने दिया था। अब इसमें हम आपको बता रहे थे कि bilayer of phospholipid molecules, तो बाई लेयर क्या है, एक तो ये लेयर दिख रही है आपको और एक ये लेयर दिख रही है। मान लेते हैं कि ये वाली लेयर जो है वो आउटर लेयर है Plasma membrane की और ये इनर लेयर है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं, एक ये, ये और ये, ठीक है। ये प्रोटीन मॉलिक्यूल्स दो टाइप के हैं, एक तो वो हैं जो दोनों मेम्ब्रेन को क्रॉस कर रहे हैं, ये वाला, तो इसको हमने क्या बोला था, इंट्रिंसिक प्रोटीन मॉलिक्यूल। और जो एक ही लेयर में रह रहा था उसको हम क्या बोल रहे थे, या तो आउटर लेयर में रहेगा या इनर लेयर में, ठीक है। मतलब ये दोनों लेयर को क्रॉस नहीं कर पाता, इसको बोलते हैं एक्सट्रिंसिक प्रोटीन मॉलिक्यूल्स, ठीक है। अब सेल के अंदर या बाहर जो कुछ भी ट्रांसपोर्टेशन होना है Plasma membrane के थ्रू, वो इस प्रोटीन मॉलिक्यूल के थ्रू होगा। ये बाहर से अंदर सब्सटेंस आ रहा है और अंदर से बाहर भी यहाँ से मूव करेगा, इसलिए इसको हम, आ, protein molecule, आ, carrier protein molecule भी कहते हैं, ठीक है। चलिए, आ, अब इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं Plasma membrane के, कि ये जो मेम्ब्रेन है ये बहुत ही थिन होता है, ठीक है। कैसा मेम्ब्रेन है, बहुत ही थिन मेम्ब्रेन है, फ्लेक्सिबल है, डेलिकेट है और लिविंग मेम्ब्रेन है, ठीक है। Living, thin, delicate, flexible membrane है, ठीक है। इसको हम Semi-permeable मेम्ब्रेन कहते हैं, या फिर इसको हम क्या बोलते हैं, सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन। क्या बोलेंगे, सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है। Because it allows the movement of only, uh, uh, certain molecules, ठीक है। Only, uh, some materials are allowed to enter and exit, uh, the cell through this plasma membrane, ठीक है। इसलिए हम इसको सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन भी कहते हैं। अच्छा, ये लिपोप्रोटीन्स की ये तो हमने बता ही दिया, फॉस्फोलिपिड मॉलिक्यूल्स की बनी होती है, ठीक है। चलिए अभी आगे देखते हैं हम लोग। अब Plasma membrane के क्या फंक्शंस हैं, ठीक है। तो फंक्शंस की जब हम बात करेंगे तो Plasma membrane देखिए क्या करता है। सबसे पहला, separates cellular contents from its surroundings. क्या कर रहा है ये, जो सेलुलर कंटेंट है, मतलब सेल के अंदर का जो कंटेंट है उसको ये सराउंडिंग से सेपरेट कर रहा है, ठीक है। उसके बाद में it act as a effective barrier, effective barrier की तरह ये एक्ट कर रहा है, ठीक है। किसकी तरह एक्ट कर रहा है, इफेक्टिव बैरियर की तरह एक्ट कर रहा है, ठीक है। हम्म, आ, मतलब कि सराउंडिंग एनवायरनमेंट से सेल को, आ, सेल का एक बाउंड्री की तरह ये एक्ट करता है, ठीक है। It also regulates the entry of certain solutes and ions through the process of diffusion and osmosis, ठीक है। डिफ्यूज़न और ऑस्मोसिस को हम लोग यहाँ पे डिटेल में समझ लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो डिफ्यूज़न क्या होता है, जब पार्टिकल्स अपने हाई कंसंट्रेशन रीजन से, when particles move from high concentration region to low concentration region, this is called diffusion, ठीक है। The movement of particles, uh, from a region of high concentration to a region of low concentration is called diffusion. और ये जो मूवमेंट है वो अपने आप होता है, मतलब हम इसको क्या बोल सकते हैं, स्पॉन्टेनियस बोल सकते हैं, ठीक है। Spontaneous movement of molecules from a region of high concentration to the region of low concentration. और ये मूवमेंट कब तक रहेगा, जब तक कि, अ, जहाँ पे मूवमेंट हो रहा है पार्टिकल्स का, उनका जो कंसंट्रेशन है वो यूनिफॉर्म नहीं हो जाए, ठीक है, तब तक ये होता रहेगा। और डिफ्यूज़न जो है वो गैसेस में फास्ट होता है, केमिस्ट्री में हम लोगों ने इसको पढ़ा है, फास्ट होता है गैसेस फेज में, लिक्विड में उससे स्लो होता है और सॉलिड में और ज़्यादा स्लो होता है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे है, अ, ऑस्मोसिस। तो ऑस्मोसिस क्या है, osmosis, uh, is the movement of water, ठीक है। ऑस्मोसिस में क्या होता है, वाटर मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं, कहाँ से कहाँ, from a region of high water concentration, ठीक है, हाई वाटर कंसंट्रेशन से लो वाटर कंसंट्रेशन की तरफ, ठीक है, लो वाटर कंसंट्रेशन की तरफ जब वाटर मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं, तो हम इसको कहते हैं ऑस्मोसिस, ठीक है। Osmosis is the movement of water from a region of high water concentration to a region of low water concentration through, through a semi permeable membrane, ठीक है, through a Semi-permeable membrane, ठीक है।
हम्म। हम्म। ठीक है, Semi-permeable membrane, ठीक है, इसको हम बोलते हैं S P M, semi permeable membrane, ठीक है। चलिए, तो फंक्शंस हो गए। पहला फंक्शन आपने पढ़ा, it separates the cellular contents from the surrounding and it act as a effective barrier and regulates the entry of certain solute and ions through the process of diffusion and osmosis, ठीक है। इन प्रोसेसेस को हम और भी डिटेल में पढ़ेंगे हमारे लाइव क्लास में। Maintains shape of the cell, ठीक है, it also helps in the maintenance of shape of the cell and it also helps in ingestion of materials. जैसे कि जो हमने देखा है, जो हमारा अमीबा है, तो अमीबा क्या होता है, वो उसका जो cell membrane होता है उसमें स्यूडोपोडिया होते हैं। स्यूडोपोडिया के थ्रू वो अपने फूड पार्टिकल को इंजेस्ट कर लेता है, ठीक है, तो इसलिए इंजेशन में भी हेल्प करते हैं। चलिए अब हम देखेंगे cell wall के बारे में। तो cell wall जो है वो इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो हमारे Plasma membrane से जस्ट अपोजिट रहते हैं, ठीक है। अपोजिट मतलब कि जो नेचर है इसका वो Plasma membrane से काफ़ी अलग है। तो वो अभी हम देखेंगे इसमें कि क्या क्या अलग है रीज़न। देखिए ये एक नॉन लिविंग मेम्ब्रेन है, आपने देखा था Plasma membrane कैसा है, लिविंग मेम्ब्रेन है, और cell wall कैसा है, नॉन लिविंग है। Plasma membrane हमारा जो था वो डेलिकेट था, फ्लेक्सिबल था, ठीक है, सॉफ्ट था। कैसा था मेम्ब्रेन? डेलिकेट था, इलास्टिक था। और ये कैसा है? ये है रिजिड। किस टाइप का है? Rigid protective covering just outside the plasma membrane, ठीक है। अब इसके कैरेक्टरिस्टिक क्या है? ये जो है वो सेलुलोज का बना होता है, ठीक है। सेलुलोज क्या होता है? एक फाइबरस पॉलीसेक्राइड है, मतलब कि कार्बोहाइड्रेट है, उसका ये बना होता है, ठीक है। ये Freely permeable है। Plasma membrane कैसा था? Plasma membrane था Semi-permeable, ठीक है। चलिए आगे मूव करेंगे हम लोग। अब cell wall के मेन फंक्शंस देखेंगे, क्या फंक्शंस हैं। तो it provides rigidity and shape to the plant cells, ठीक है, पहला फंक्शन तो ये हो गया। दूसरा, it allows substances in solution to enter and leave the cell without any obstruction, क्योंकि ये Freely permeable है तो ये अलाउ करता है सब्सटेंसेस को एंटर करने में और लीव करने में सेल के अंदर या बाहर। इट ऑल्सो प्रोवाइड्स प्रोटेक्शन, ठीक है, ये प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है। दूसरा, it also permits the cell to become turgid, ठीक है, ये सेल को कैसा बनाता है, टर्जिड बनाता है, ठीक है। आ, मतलब सेल जो है वो एक्सपेंड करती है। क्या करता है? सेल एक्सपेंड करता है, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे cytoplasm के बारे में। तो cytoplasm कहाँ पे प्रेजेंट होता है? Plasma membrane या फिर cell membrane और न्यूक्लियस के बीच का जो रीजन है वहाँ पे रहता है हमारा cytoplasm, ठीक है। अब ये जो cytoplasm है, देखिए इसमें mixture of water, soluble organic and inorganic compounds और बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। आ, इसमें एक्वस ग्राउंड सब्सटेंस होता है जिसको हम बोलते हैं साइटोसॉल, और उसके आ, अंदर बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स और सेल इंक्लूजन्स रखे होते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे cytoplasm के फंक्शंस। तो फंक्शंस क्या हैं? Different cell organelles contained in it perform different functions. तो सभी जितने भी सेल के सेल ऑर्गेनल्स हैं, सेल इंक्लूजन्स हैं, वो सभी cytoplasm में हैं, तो वो सारे डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं। ये एक सेंटर है मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ का, है ना। जैसे कि जो रेस्पिरेशन प्रोसेस है तो उसमें जो कुछ पार्ट है, जैसे ग्लूकोज का जब ब्रेकडाउन होता है तो पहले पायरुविक एसिड बनता है, वो एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है, ग्लाइकोलिसिस से फॉर्म होता है तो वो cytoplasm में होता है। उसके बाद में जो पायरुविक एसिड है उससे एनर्जी प्रोड्यूस होने का जो वर्क है, जो प्रोसेस है, वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, ठीक है। तो ये ग्लाइकोलिसिस वाला भी हमने आपको बता ही दिया है। उसके बाद में it also stores chemical such as glucose and amino acids, ठीक है। तो ये हमारा जो वीडियो लेसन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। आप सभी लोग आ, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जो नेक्स्ट वीडियोस हम अपलोड करेंगे तो वो आप लोगों को उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you for watching.